आज बना रही हूँ आप लोगों के लिए वेज बर्गर और मैं बना रही हूँ आलो टिक्की बर्गर और मेरी इस आलो टिक्की के सामने नाम मैक डॉनल की आलो टिक्की भी फेल है तो वीडियो पूरा देखेगा चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले दो आलू ले लिया है अब इसको हमें मैश कर लेना है तो एक मैशर ले लिया है मैंने बस इस बात का ध्यान रखेगा कि आलू बहुत गर्म नी होना चाहिए आधा चमच डालेंगे इसमें नम मैगी मसाला है मैजिक और बहुत इंपोर्टन मसाला है यह इसे बिल्कुल भी स्किप मत करिए दो चमच मैं यहाँ पे ब्रैट क्रम डालूंगी तो यह टेबल स्पून है और अब आलू टिकी के लिए बाइंडिंग की ज़ुरत है तो मैं यहाँ पे कॉन फ्लार ले रही तो फ्रेंड्स यह टिक्की और यह जो बर्गर है ना बहुत असानी से बहुत कम समय में घर में बन जाता है तो आप कोशिश करिएगा कि बच्चों को अपने परिवार को बिल्कुल फ्रेश बना के खाना खिलाएं और जो मार्केट में डीप फ्रिजर में रखी हुई टिक बनेगी और बस जब बनते चाहेगी तो आप इसे एक अलग प्लेट में लिका लेजेगा और इसी तरह से आप दूसरी टिक्कियां भी बना लीजेगा और बड़ी छोटी टिक्की आप बिल्कुल अपने हिसाब से कर सकते हैं तो मैंने थोड़ी सी बड़ी-बड़ी बनाई के लिए फ्रिजर में रखने से यह बिल्कुल क्रिस्पी फ्राइय होंगी और आप चाहें तो ना दो से तीन दिन इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं फ्रिजर में और अगर आप इसे स्टोर कर रहे है ना तो एक एयर टाइक पॉलिधी में रखियेगा ताकि इसके अंदर और बिल्कुल गर्म गर्म ओईल में ना बिल्कुल हाथ बचाके आप टिक्केों को इसमें डाल दीजेगा और जब अच्छा सा कलर आजाएगा ना तो इसे बाहर लिखा लिजेगा और देखे कितनी सुन्दर लग रही हैं ये टिक्कियां आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं अगर आप इसका बर्गर नहीं बना रहे हैं तो बहुत ही लाजवाब बनती है और बस ये कितनी क्रंची बनी है इसकी आवाज सुनिया आप काली जी करण्ची कुशन ही तीक की तो बन के तएर विना देर ये बना लेते हैं बर्गर require तो बर्गर बैड को मैंने तव पे सेक लिया है और एक तरफ में वेच मायोनिज और एक तथंग लगा ले विया तिस के पत्त है वर वक्त में और लगा लिए कॉमाज सेका पत्ता हमारा अलु टिक की बर्गर बिल्कुल बन के तयार हो गया है बहुत ही यमी लगता है फ्रेंड्स आप इसे एक बर्गर में जरूर ट्राय करिएगा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और हां बैल आइकन को दबाना त चलिए फ्रेंड्स आप इसे एंजॉय करिए मैं मिलूंगे आपको अगली डिश के साथ तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा